ओम नमो भगवते वासुदेवाई, असार महा के कृष्ण बख्षी की एकादसी, जिसे योगिनी एकादसी कहते हैं, योगिनी एकादसी का उपवास रखने से समस्त पापों का नाश होता है, तथा इस लोक में भोग और परलोक में मुक्ती भी मिलती है, योगिनी एकादसी महा भारत काल की बात है, एक बार धर्मराजुदिष्टी ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे द्र लोकीनात, मैंने जेश्ट महा के सुकल बख्षे की निर्जला एकादसी की कथा सुनी, अब आप क्रपा करके असार महा के कृष्ण बख्षे की एकादसी की कथा सुनाई इस एकादसी का नाम तथा महातम में क्या है, सो अब मुझे विस्तार पूर्वग बताईए, श्री कृष्ण ने कहा, हे पांडू पुत्र, असार महा के कृष्ण बख्षे की एकादसी का नाम योगिनी एकादसी है, इसके व्रत से सभी पाप नश्ठ हो जाते हैं, यह व्र इस भोग विलास में दो पहर हो गई, हे ममाली की रहा देखते देखते जब राजा कुवेर को दो पहर हो गई, तो उसने क्रोध पूर्वक अपने सेवक को आगया दी कि तुम लोग जाकर पता लगाओ कि हे ममाली अभी तक पुस पे लेकर क्यों नहीं आया, जब सेवकों ने उसका पता लगाया, तो राजा के पासा कर बताया, हे ममाली अपनी इस्त्री के साथ रमन कर रहा है, इस बात को सुनकर राजा कुवेर ने हे ममाली को बुलानी के आगया दी डर से कापता हुआ, हे ममाली राजा के सामने उपस्धित हुआ, उसे देखकर कुवेर को अत्यंत दुख क्रोध आया और उसके होट फड़फणाने लगे राजय ने कहा अरे अधम तुने मेरे परम पूजने देवों के भी देव भगवान शिव का अपमान किया है मैं तुझे श्राब देता हूँ कि तु इस्त्री के वियोग में तड़पे और मृत्यू लोग में जाकर कोड़ी का जीवन व्यतीत करें कुबेर की श्राब से वह तक्षन स्वर्ग से मृत्यू पर आगिरा और कोड़ी हो गया उसकी इस्त्री भी उससे बिछड़ गई प्रित्यू लोग में आकर उसने अनेक भयंकर कष्ट भोगे किन्तु शिव की क्रपा से उसकी बुद्धी मलिन ना हुई और उसे पूर्व जन्मी के भी सुध रही अनेक कष्टों को भोगता हुआ तथा अपने पूर्व जन्मी के कुकर्मों को याद करता हुआ वह हिमाल रिशी को देखकर हेम माली वहां गया और उन्हें प्रणाम करके उनके चरणों में गिर पड़ा हेम माली को देख मरकंडे रिशी ने कहा तुने कौन से निक्रस्ट कर्म किये हैं जिससे तू कोडी हुआ और भयानक कष्ट भोग रहा है महर्शी के बात सुनकर हेम माली बोल जाने के कारण मुझे समय का ज्यान ही नहीं रहा और दो पहर तक पुस्प ना पहुँचा सका तब उन्हों ने मुझे श्राब दिया कि तु अपनी इस्त्री का वियोग और बृत्यों लोग में जाकर कोड़ी बनकर दुख भोग इस कारण में कोड़ी हो गया तथा प्रत्व यदि तु असाड माह के कृष्ण बक्षी की योगिनी नामक एका दसी का विधी पूर्वक व्रत करेगो तो तेरे सभी पाप नश्ट हो जाएंगे महर्शी के वचन सुन हेम माली अतिप्रसन हुआ और उनके वचन के अनुसारी योगिनी एका दसी का विधी पूर्वक व्रत करने लगा इस व्रत के प्रभाव से अपने पुरानी सुरूप में आ गया और अपनी इस्त्री के साथ सुग पूर्वक रहने लगा भगवान श्री कृष्ण ने कहा हे राजन इस योगिनी एका दसी की कथा का फल 88,000 ब्राह्मणों को भोजन कराने के बराबर है इसके व्रत से सभी पाप नश्ठ हो जाते हैं और अन्ते में मोक्ष प्राप्त करके प्राणी सुर्ग का अधिकारी बनता है ओम नमो भगवते वासु देवाए